एक कुंडली सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक AstroSage बृहत कुंडली आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
हर हर महादेव। आपने क्लिक किया है AstroSage, the number one in astrology. Year 2019 जब जा रहा था तो हमने एक ग्रहण विटनेस किया था, 26 दिसंबर 2019, याद कीजिए, सूर्य ग्रहण। अब हम नए साल में आ गए हैं, ईयर 2020, और साल का स्वागत भी हो रहा है ग्रहण से, यानी कि 10 जनवरी दिन होगा जब लगेगा चंद्र ग्रहण। साल का समापन भी ग्रहण से हुआ और शुरुआत भी ग्रहण से हो रहा है, लेकिन ये ग्रहण हम सबके जीवन पर ग्रहण नहीं लगा रहा। ये ग्रहण क्या लेकर आ रहा है, आपके जीवन में कैसी खुशियां आएंगी, क्या होगा नहीं होगा, हर कुछ बताऊंगी आपको। लेकिन फिलहाल समझ लीजिए ग्रहण कब से कब तक है, सूतक काल कब है, भारत में दिखेगा या नहीं दिखेगा, दिखेगा तो कितना दिखेगा, कब से कब तक आपको अलर्ट रहना है, क्या करना है क्या नहीं करना है, मंत्र कौन से पढ़ने, तमाम जानकारी। तो साल 2020 का पहला ग्रहण है चंद्र ग्रहण। लग कब रहा है? 10 जनवरी, दिन होगा शुक्रवार। 10 जनवरी की रात दस बजकर सैंतीस मिनट से ये ग्रहण शुरू हो जाएगा और भोर के पौने तीन बजे तक, यानी कि दो बजकर बयालीस मिनट तक ये चलेगा। तो साल का पहला ग्रहण 4 घंटों से ज्यादा तक का चलने वाला है। अब मैं बता दूं कि ये दरअसल दिखेगा कहां कहां। इस बार का चंद्र ग्रहण भारत में देखा जा सकेगा। इसके अलावा यूरोप, एशिया, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया के कई महाद्वीपों में देखा जा सकेगा। ईयर 2020 में 4 चंद्र ग्रहण हैं, जिसमें से कि 10 जनवरी को होने वाला ग्रहण पहला है। चंद्र ग्रहण और सूर्य ग्रहण से जुड़ी सारी वीडियोस आपको AstroSage पर पहले से बन रखी, बना रखी है मैंने, जो आप देख सकते हैं। इसके अलावा आपको चंद्र ग्रहण से जुड़ी जितनी भी साइंटिफिक इंफॉर्मेशन है या एस्ट्रोलॉजिकल इंफॉर्मेशन है या किंवदंतियां हैं, वो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। बस बने रहिए AstroSage डॉट कॉम पर। चंद्र ग्रहण में ऐसा कहा जाता है वेदों के मुताबिक कि अगर आपने गंगा स्नान कर लिया तो वो 1000 वाजपेयी यज्ञ के समान फल देता है। एक यज्ञ अगर आप करते हैं तो उसमें कितने फल मिलते हैं और वो कितनी बड़ी तपस्या होती है, इसका आपको अंदाजा है। 1000 यज्ञ की प्राप्त, फलों की प्राप्ति, समझ रहे हैं। ग्रहण के साथ साथ आप अक्सर एक और शब्द सुनते होंगे और ये है सूतक। सूतक क्या होता है, सूतक कब लगता है, किसे सूतक कहते हैं? किसी भी ग्रहण के पहले सूतक काल होता है। देखिए, सूर्योदय, दो सूर्योदय जो है, दो सूर्योदय के अवधि को 8 प्रहरों में बांटते हैं। मतलब अगर आज सूर्योदय हुआ और फिर कल सूर्योदय होगा तो इसके बीच की जो अवधि है इसको हम 8 प्रहर में बांटते हैं।
ये आठ प्रहर दिन के 24 घंटों के बराबर होते हैं। ऐसे में करीब करीब तीन घंटों का एक प्रहर माना जाता है। चंद्र ग्रहण में सूतक काल तीन प्रहर का होता है, यानी कि ये ग्रहण से नौ घंटे पहले शुरू हो जाता है। तीन घंटों का सूतक काल, तीन प्रहर का मतलब हो गया नौ घंटे, और नौ घंटों का सूतक काल होता है चंद्र ग्रहण के लिए, बारह घंटों का होता है सूर्य ग्रहण के लिए। इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, अक्सर लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और बारह घंटों घंटे पहले से ही नियम मानने लगते हैं। हालांकि पहले से नियम मानना कोई बहुत इसमें बुराई नहीं है, लेकिन आपको सटीक जानकारी होनी चाहिए, सही जानकारी होनी चाहिए। तो अगर आपसे कोई पूछे कि सूतक काल कब लग रहा है, सीधा कहिए कि तीन प्रहर पहले, यानी कि नौ घंटे पहले, अगर ये चंद्र ग्रहण है तो। और ये चूंकि साल में चार बार होगा तो इसे आपको याद कर लेना चाहिए, ताकि जब आपके बच्चे यानी कि जनरेशन we जब आपसे पूछे कि सूतक काल क्या है, क्यों लगता है, कब लगता है, तो आप उन्हें बता सके, सेटिस्फाई कर सके उनके नॉलेज की भूख को। चंद्र ग्रहण के वैज्ञानिक कारण भी मैं बता देती हूँ, ताकि जब आपके बच्चे पूछे तो आप उनको फिंगर टिप पे आपके इन्फॉर्मेशन हो उन्हें आप समझा सके। खगोल विज्ञान के मुताबिक आप देखिएगा तो सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा ये एक सीध में आ जाते हैं। पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है तो चंद्र ग्रहण लग जाता है। इसी तरीके से जब सूर्य पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है और चंद्रमा की छाया पृथ्वी पर पड़ती है तो सूर्य के प्रकाश को आंशिक या पूरा कुछ समय के लिए वो रोक देती है, तो ये सूर्य ग्रहण हो जाता है। वैज्ञानिक बताते हैं कि ग्रहण एक सामान्य खगोलीय घटना है, इसका किसी के जीवन पर कोई अच्छा या बुरा असर नहीं होता, लेकिन ये वैज्ञानिक पहलू है। ज्योतिष कुछ और कहता है। ज्योतिष की पूरी गणना जो है ये वो इन्हीं पिंडों पर आधारित है, ये ग्रह, नक्षत्र, सूर्य, चंद्रमा इन्हीं पर आधारित होती है। तो इसका असर हमारे जीवन पर पड़ेगा और कैसे पड़ेगा वो मैं बता दूंगी। ये 2020 के आने वाले जो ग्रहण हैं वो भी पहले मैं आपको बता देती हूँ। देखिए 10 जनवरी को चंद्र ग्रहण लग रहा है, फिर 5 जून को चंद्र ग्रहण लगेगा, फिर 21 जून को सूर्य ग्रहण लगना है, 5 जुलाई को फिर से चंद्र ग्रहण लगेगा, 30 नवंबर को फिर से चंद्र ग्रहण लगेगा और 14 दिसंबर को लगेगा सूर्य ग्रहण। तो ये ग्रहण की लिस्ट आपको फिर से मैंने दे दी। चंद्र ग्रहण अगर लग रहा हो तो इस दौरान आपको एक मंत्र का जाप करना चाहिए और ये मंत्र कौन सा है मैं बता देती हूँ। ये मंत्र है ओम क्षीरपुत्राय विदहि अमृत तत्वाय धीमहि तन्नो चंद्र प्रचोदयात। चंद्र ग्रहण के दौरान यदि आप इस मंत्र का जाप करते हैं 108 बार या फिर अगर 1008 बार कर लेते हैं तो बहुत बढ़िया। इससे जो आपको लाभ मिलेगा वो अद्भुत है, अकल्पनीय है। चंद्र ग्रहण के सारे दुष्प्रभाव नष्ट हो जाएंगे। इसके अलावा चंद्र ग्रहण का बीज मंत्र या तांत्रिक मंत्र भी आप जाप कर सकते हैं। इससे अलग-अलग जातकों को चंद्र ग्रहण के अलग-अलग दोषों से मुक्ति मिल जाती है। जो जातक चंद्र ग्रहण के दौरान लगने वाले सूतक के समय में चंद्र यंत्र की आराधना कर ले तो उसे चंद्र ग्रह का आशीर्वाद मिलता है।
देखिए, अभी से कुछ मिनट पहले तक आप कितनी कौतूहल में थे कि ग्रहण क्या है, सूतक काल क्या है, या साइंटिफिकली माने इसे या एस्ट्रोलॉजिकली माने इसे, अंधविश्वास है, ये क्या है नहीं है, ये सारी जानकारी अब आपकी पूरी हो गई। अब आप जानकारियों से लैस है। कहते हैं ना नॉलेज इज़ न्यू करेंसी, तो अब आपके पास इतनी करेंसी है कि आप उन गरीबों को, गरीब किसे कह रही हूँ मैं, जिनके पास इंफॉर्मेशन नहीं है, सही इंफॉर्मेशन नहीं है, तो इंफॉर्मेशन के जो गरीब लोग हैं आप उन्हें इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं। ऐसी शेयरिंग के लिए आप वीडियो शेयर कर लीजिए। वीडियो शेयर करते बहुत अच्छी बात, वीडियो नहीं शेयर करते जो इन्फॉर्मेशन आपको मिली वही शेयर कर लीजिए। अगर आप नॉन सब्सक्राइबर हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, अगर आप सब्सक्राइबर हैं और पांच लोगों को बोले चैनल सब्सक्राइब कर लेने को, क्योंकि इस तरीके की नॉलेज रूपी करेंसी आपको बहुत सारी मिलने वाली है। नॉलेज यानी कि ज्ञान। ज्ञान क्या करता है? ज्ञान उस डर को दूर भगाता है जो आपको घेरे हुए है। आपको जो मार्केट ने इतना डरा रखा है उस डर को दूर भगाइए, इंफॉर्मेशन कलेक्ट कीजिए, नॉलेज कलेक्ट कीजिए, सही नॉलेज कलेक्ट कीजिए, इससे आपकी इंफॉर्मेशन दूर हो जाएगी। कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में स्वागत है आपका। कोई ज्योतिषीय जानकारी चाहिए, कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे रखे हैं मैंने। देखिए आप क्या है कि आप अपनी प्रॉब्लम्स लिख देते हैं कमेंट सेक्शन में, उससे क्या होता है कि सारे लोग आपकी प्रॉब्लम समझ लेते हैं, जान जाते हैं। उसमें से कुछ ऐसे होते हैं बहकाने वाले जो आपको अपने कॉन्टैक्ट नंबर देते हैं, कहते हैं हमसे संपर्क कर लो, हम तुम्हारी समस्या का, नहीं, गुमराह हो जाइएगा। अपॉइंटमेंट लीजिए, समस्या आपकी निजी है तो समाधान भी आपको निजी तौर पर ही बताया जाएगा। अपॉइंटमेंट ले लीजिए। और अलग-अलग सर्विसेज हैं, ऐसी बात नहीं है कि आपको बहुत हेवी अमाउंट पे करना होता है, फिर अलग-अलग सर्विसेज हैं, उन अलग-अलग सर्विसेज के बारे में आपको जानकारी मिलेगी। हमारी टीम है, कस्टमर सपोर्ट टीम है जो आपको इस बारे में हर जानकारी देती है। आप अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी समस्या रखिए, आपको समाधान मिलेगा, हंड्रेड परसेंट समाधान मिलेगा। वीडियो शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, कॉन्टैक्ट करना है कॉन्टैक्ट कीजिए। अपना ख्याल रखिए, अगली नोटिफिकेशन पर फौरन लौटिए क्योंकि मैं भी लौटूंगी। नमस्कार।